तो अगर आपको अपने pan card में कोई correction करवानी है, नाम चेंज करवाना है, फादर नेम चेंज करवाना है या फिर date of birth change करवानी है, तो आप बहुत आसानी से अपने आधार कार्ड के ज़रिए उसे करेक्ट करवा सकते हो, सही करवा सकते हो। इसमें कोई भी रॉकेट साइंस नहीं है, मतलब मुश्किल नहीं है, आप आसानी से करवा सकते हो, ठीक है। पर मुश्किल तब आएगी जब आपकी date of birth आप चेंज करवाने जाओगे अपने pan card में और आधार कार्ड में जो date of birth लिखी हुई है उसमें काफ़ी सालों का अंतर है। जैसे कि सपोज़ कीजिए आपके pan card में date of birth है उन्नीस सौ सड़सठ और आपके आधार कार्ड में date of birth है उन्नीस सौ बहत्तर, ठीक है, तो पाँच साल का डिफरेंस हो गया। अब अगर आपको अपने pan card में भी अपने आधार कार्ड वाली date of birth डलवानी है तो उस केस में आप ईज़िली ये correction नहीं करा पाओगे और अगर आप अप्लाई करोगे तो वहाँ पर आपको एक अलग से नोटिस दिखाई देगा, ठीक है, वो मैं आपको दिखाऊंगा अभी।
यहाँ पर मैं बात कर रहा था इस वाले पेज की। ये पेज आपको आपकी मेल पे मिलेगा, जिस मेल आईडी को आपने दिया था pan card अप्लाई करते समय, pan cardcorrection करते समय, उसी मेल पर ये वाला पेज आएगा, ठीक है। और जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर साफ-साफ लिखा हुआ है कि एज पर एप्लीकेशन, यानी कि जो हमने एप्लीकेशन दी है उसके हिसाब से जो date of birth है वो है पंद्रह जनवरी उन्नीस सौ सड़सठ, ठीक है। जबकि जो pan card पहले से बना हुआ है उसमें date of birth है एक जनवरी उन्नीस सौ बहत्तर, ठीक है। तो जैसे मैंने आपको वीडियो शुरू में बताया था कि अगर डिफरेंस ज़्यादा है, यहाँ पर देखिए फाइव इयर्स का डिफरेंस है, मोर देन फाइव इयर्स का, फाइव इयर्स का डिफरेंस आ रहा है यहाँ पर, ठीक है। तो ऐसी कंडीशन में दोस्तों इस तरीके का लेटर आपको मिल सकता है, ठीक है। तो इस लेटर को आपको बिल्कुल भी इग्नोर नहीं करना, बिल्कुल भी इग्नोर नहीं करना। ऐसे नहीं है कि भैया मरन दो उसको, आपको इसको इग्नोर नहीं करना, आपको इसको सीरियसली लेना है। और क्या करना है मैं आपको बताता हूँ, एक सेकंड रुकिए, इसको इरेज कर लेता हूँ। और यहाँ पर एक सेकंड, यहाँ पर नीचे आते हैं, उसके बाद हम करते हैं पेज को नीचे। तो यहाँ पर देखिए आपको एक सेक्शन मिलेगा रिटर्न स्लिप, और यहीं पर आपको सारा काम अपना करना है। यहाँ पर देखिए तीन पॉइंट हैं, एक है ए, एक है बी, एक है सी, ठीक है। ए का मतलब ये है कि अगर आपको अपना pan card वैसे के वैसा ही चाहिए, मतलब कि जो डिटेल पहले लिखी हुई थी pan card में सेम टू सेम आपको वही डिटेल्स अपने pan card में चाहिए, तो उस केस में आपको ए के आगे यहाँ पर टिक करना है इस ब्रैकेट में, ठीक है। ऐसे टिक कर देना आप सिंपली, ठीक है। अगर आपको कोई भी correction नहीं करवानी, आप चाहते हो कि आपका pan card जैसे पहले था वैसे के वैसा ही दोबारा नया बन के आ जाए, उस केस में कोई भी डिटेल चेंज नहीं होगी और पुराना वाला pan card ही आपका नया बन के आ जाएगा। इसके आगे आपको टिक करना है ए के आगे, ठीक है।
इसके बाद हम बात करते हैं बी सेक्शन की। देखिए बी का मतलब ये है, अगर आप चाहते हो कि आपका जो नाम है आपके pan card में वो नाम चेंज ना हो, तो उसके आगे आप नाम के टिक कर दोगे यहाँ पर, ठीक है। अगर आप चाहते हो कि आपका फादर नेम चेंज ना हो pan card में, तो फादर नेम के आगे टिक कर दोगे। अगर आप चाहते हो कि आपकी date of birth change ना हो तो date of birth के आगे टिक कर दोगे, ठीक है। मतलब कि बी सेक्शन में हमें वो चीज़ के आगे टिक करना है जिसको हमें चेंज नहीं करना है, ठीक है। अब आते हैं हम तीसरे पॉइंट पर, सी पर। इसमें हमें उसके आगे टिक करना होगा जिसको हमें चेंज करना है, ठीक है। अगर आपको अपने pan card में नाम चेंज करना है तो आप नाम के आगे टिक कर देना। अगर आपको फादर नेम चेंज करना है तो फादर नेम के आगे टिक कर देना, और date of birth change करनी है तो date of birth के आगे टिक कर देना, ठीक है। मैंने आपको बता दिए कि ए का मतलब है कि कुछ भी चेंज नहीं करना, बी का मतलब है कि ये वाली चीज़ चेंज नहीं करनी, मतलब चाहे ए हो, चाहे चाहे नाम हो, चाहे फादर नेम हो, चाहे date of birth हो, ठीक है। जिसके आगे टिक कर दोगे वो चीज़ चेंज नहीं होगी। और सी में है जो चीज़ हमें चेंज करनी है उसके आगे टिक करना है, ठीक है। जैसे कि हमने जो एप्लीकेशन भेजी है वो भेजी है हमने अपने date of birth के लिए, ठीक है। तो हमें date of birth के केस में इसमें यहाँ पर सिंपली date of birth के आगे ही टिक करना पड़ेगा, ठीक है। बाकी चीज़ यहाँ पर सब हटा देंगे हम। आपको तीनों में से एक ही, ए बी सी में से तीनों में से एक ही कॉलम में काम करना है, ऐसा नहीं तीनों में टिक कर दिया। क्योंकि मुझे date of birth change करनी है इसीलिए मैंने यहाँ पर date of birth के आगे टिक कर दिया बस, ठीक है। अगर मुझे नाम भी चेंज कराना होता, नाम की मैंने एप्लीकेशन भरी है तो नाम के कर दूंगा, फादर नेम की भर दिया फादर नेम के कर दूंगा, ठीक है। क्योंकि मैं date of birth की भरी है तो date of birth के आगे मैंने टिक कर दिया, ठीक है दोस्तों। इसके बाद यहाँ पर आते हैं हम लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट्स पर। तो यहाँ पर आपको एक दो तीन चार पॉइंट दिए हुए हैं। आप date of birth के प्रूफ के, date of birth के correction के लिए आप कौन सा प्रूफ दे रहे हो वो आपको यहाँ पर डालना है, ठीक है। जैसे कि आप आधार कार्ड लगा रहे हो तो आधार कार्ड लिख देना, साथ में pan card की फ़ोटो कॉपी लगा रहे हो पुराने वाले pan card की तो वो भी लिख देना, साथ में अगर आप मार्कशीट लगा रहे हो तो मार्कशीट लिख देना, ठीक है। मतलब आधार कार्ड और pan card तो लिखना ही लिखना है, प्लस में मार्कशीट लगा रहे हो तो लिख देना, नहीं तो आधार कार्ड से भी काम हो जाएगा आपका, ठीक है। अब इसके बाद हमें यहाँ पर नीचे लास्ट काम करना है, वो है हमारा सिग्नेचर ऑफ एप्लीकेंट। यहाँ पर सिग्नेचर करवा देने हैं एप्लीकेंट के, यानी कि जिसका pan card का फॉर्म भरा था उस बंदे के यहाँ पर सिग्नेचर हो जाएंगे इस जगह पे यहाँ पर, ठीक है।
तो ये काम हमें करना है, ठीक है। मतलब ये जो फॉर्म है वो आपकी मेल पर आएगा, इसको आप प्रिंट आउट निकालिए, इसके बाद इसको भरिए, भरने के बाद साइन कीजिए, साइन करने के बाद आपको इसे इस वाले एड्रेस पर भेज देना है। ये वाला एड्रेस है जो, ये देखिए यहाँ पर एक एड्रेस लिखा हुआ है। तीस दिनों के अंदर इस एड्रेस पर आपका ये लिफाफा पहुँच जाना चाहिए, ठीक है, डॉक्यूमेंट पहुँच जाना चाहिए इस एड्रेस पर, ठीक है दोस्तों। अब आप कुरियर से भेजो, पोस्ट ऑफिस से भेजो, वो आपकी मर्जी है, पर पहुंच जाना चाहिए तीस दिन के अंदर, ठीक है। आपको इस फॉर्म के साथ क्या लगाना है, आपको लगाना है जो चीज़ आपने यहाँ पर लिखी है। आपने आधार कार्ड लिखा था, pan card की फ़ोटो कॉपी लिखी थी और मार्कशीट लिखी थी। मार्कशीट नहीं है कोई दिक्कत की बात नहीं है, pan card और आधार कार्ड तो आपको देना ही पड़ेगा, और pan card और आधार कार्ड की कॉपी को भी आप अटैच कर लेना तो बढ़िया रहेगा, ठीक है दोस्तों। तो यही इन्फॉर्मेशन देनी थी मुझे, इम्पोर्टेंट थी, और आई होप आपकी इससे हेल्प हुई होगी। और आप मेरी भी हेल्प कर सकते हैं इस वीडियो को लाइक करके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much. Good.